दुबे, Congress की पहले Congress की डेढ़ सौ सीटें कैसे आ रही हैं जरा ये बताइए। संजय राउत ने कहा है।
मानक जी नमस्ते।
नमस्ते।
बहुत ही साधारण भाषा में समझाऊंगा।
हाँ।
2019 में भारतीय जनता पार्टी को 300 सीट, तीन सीट मिली और Congress पार्टी को बावन सीट मिली। सैंतीस प्रतिशत वोट बैंक भारतीय जनता पार्टी के साथ रहा, 19 प्रतिशत के करीब Congress के पास रहा।
हाँ।
2024 का जब चुनाव हो रहा है तो भारतीय जनता पार्टी के 100 सीट सीधे कम होंगे, वो 100 सीट सीधे Congress में जाएंगे, Congress एक सौ बावन हो जाएगी और भारतीय जनता पार्टी 202 हो जाएगी या 203 हो जाएगी। कैसे होगी कि जो सैंतीस प्रतिशत में सात प्रतिशत वोट बैंक है, उनका विश्वास खोया है, जनता के विश्वास को भारतीय जनता पार्टी ने खो दिया है, वो सात प्रतिशत Congress के पास आएगा, Congress 19 से 26 हो जाएगी, वो 26 हो जाएगी और ये 30 हो जाएंगे, तो वो 202 रहेंगे, ये 150 रहेंगे। ये बड़ी साधारण भाषा में बता रहा हूं, गांव की भाषा में। अब इसका तर्क देता हूं, आधार देता हूं।
हाँ।
पश्चिम Bengal, उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और इन और भी एक दो राज्य असम, इन राज्यों में Congress की सीटें बढ़ रही हैं। तो यही वो राज्य है, सात आठ नौ राज्य, जहां Congress सौ के करीब आंकड़ा पार कर रही है। बाकी अब हम उनके सहयोगी दल हैं, हम महाराष्ट्र में हैं, हमारे भाई मानव जायसवाल पश्चिम Bengal में हैं, हमारे भाई आ, हमारे भदौरिया साहब बैठे हैं उत्तर प्रदेश में हैं। तो ये सब हम सब मिलके करीब करीब 300 के करीब पहुंचेंगे, ऐसी हमें आशा और उम्मीद है। और मैं बड़े दावे और गंभीरता के साथ कह रहा हूं कि ये कोई रटी रटाई बात नहीं कर रहा हूं, ये कोई निबंध नहीं पढ़ रहा हूं, ये तर्कों पर बात कर रहा हूं।
अच्छा ठीक है, ओके। फिर से एक बार, फिर से एक बार बताइए कौन कौन से राज्यों में सीटें बढ़ने वाली हैं Congress पार्टी की?
क्योंकि क्योंकि उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम Bengal, आसाम, तेलंगाना, कर्नाटका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, इन राज्यों में Congress की सीटें बढ़ रही हैं और हमारे सहयोगियों की भी सीटें बढ़ रही हैं।
उत्तर प्रदेश में बढ़ेंगी, ओके। हम्म।
तो जब सहयोगी
Bengal कहने से पहले मानव जायसवाल से पूछ लेते जरा।
मानव जी हमारे भाई हैं, हम अभी Bengal में Congress को दो सीटें दे रहे हैं उन्नीस में, लेकिन 24 में हमें पूरी उम्मीद है कि भारतीय जनता पार्टी की जो शायद 18 सीटें हैं उसमें से हरा के उनको घटा के Congress वहां सीटें जीतेगी।
हाँ।
तो मानव भाई को क्या दिक्कत है? मानव भाई तो मुस्कुराएंगे मेरी बात सुनकर, क्योंकि क्योंकि दुश्मन का दुश्मन मित्र होता है, उनका दुश्मन हमारा दुश्मन एक ही दुश्मन है, तो हम सब मित्र हो गए आपस में।
हाँ।
बड़ी सिंपल सी गणित है मानक भाई। 2024 में Congress पार्टी को डेढ़ सौ और 160 के बीच में सीटें मिलेंगी। इसका वैज्ञानिक कारण भी मैंने आपको बता दिया, राजनीतिक कारण भी बता दिया।
ठीक है। हाँ।
हाँ, लेकिन मैं भारतीय जनता पार्टी को सौ नहीं कहूंगा, क्षमा कीजिएगा, आपका चैनल बहुत गंभीर महत्वपूर्ण है, सौ सीटों से ज्यादा आएगी।
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय पार्टी है तो इतनी बुरी तरह परास्त नहीं होगी, लेकिन हाँ 200 210 के पास भारतीय जनता पार्टी आएगी।
हाँ।
और हमारी बहन राखी राठौर जी निराश ना होइए, 29 में जरूर आपको मौका, हम एक बार लड़ाई लड़ेंगे, 29 की लड़ाई हम लड़ेंगे।
<laughs> अच्छा Anand Dubey, आपने जो बिहार में कहा Congress की सीटें बढ़ेंगी, इसका मतलब नीतीश जी के एनडीए में जाने से कोई फायदा नहीं होगा बीजेपी और एनडीए को। बैठे हैं राजीव रंजन, वो कह रहे हैं हम इस बार चालीस जीतेंगे।
बिहार की जन, बिहार की बिहार की जनता पूरी तरह से नीतीश बाबू को नकार रही है। ग्राउंड रिपोर्ट पर जो रिपोर्टर या जो पत्रकार बंधु बहनों से हमारी बात हो रही है, कह रहे हैं कि जनता को अच्छा नहीं लगा है। ये बार बार पलटी करना राजनीति में, लोकतंत्र में अच्छी बात नहीं है। नीतीश बाबू हमारे बड़े सम्मानित हैं, हमारे आदरणीय हैं, हम उनको प्रधानमंत्री के रूप में देख रहे थे। दुर्भाग्यवश किसी ने उनके पीठ में छुरा भोंका है और वो फिर मुख्यमंत्री ही बन गए। इस बात का हमें बहुत दुख है।
किसने भोंका है? किसने छुरा भोंका है?
भारतीय जनता पार्टी ने भोंका है और उनके साथ छल किया है।
अरे कमाल कर रहे हैं आप। बीजेपी ऑपोजिशन में थी, वो कहां से छुरा भोंक देगी?
उनके नहीं, वो नहीं चाहती कि नीतीश बाबू प्रधानमंत्री बने, क्योंकि नीतीश बाबू में वो सारी क्वालिटी है जो एक प्रधानमंत्री।
कन्वीनर तक तो बना नहीं रहे थे उनको, आप कह रहे हैं प्रधानमंत्री के तौर पे देख रहे थे।
अरे भाई, हम उनको अपना पितामह भीष्म बना दिए, तो जब पितामह भीष्म से बड़ा कोई होता है क्या? जब वो हमारे बुजुर्ग हैं, हमारे घर के अगुआ हैं, उनसे बड़ा कौन होगा? और हम तो उनके मार्गदर्शन में पले बड़े लोग हैं।
अच्छा, मतलब आप ये कह, अच्छा बिहार में कितनी सीटें आएंगी आरजेडी और Congress की?
बिहार में 40 में से 25 से ज्यादा सीटें Congress और आरजेडी जीतेगी, 25 से ज्यादा।
ओके, और जेडीयू को कितनी आएंगी?
जेडीयू को शायद 2-3 सीटें आ सकती हैं, बाकी बीजेपी को आएगी,
और बीजेपी को? अच्छा ओके, अच्छा तो रा, रा, राजीव जी की पार्टी का इतना बुरा हाल होगा जेडीयू का।
बाकी बीजेपी को आएगी, क्योंकि जेडीयू सबसे ज्यादा नुकसान उनको 16 से शायद अभी 16 है, वो घट के साथ 3 पे आ जाएंगे, ऐसी पूरी की पूरी उम्मीद है।
ओके, मतलब आपके साथ रहते तो सारी जीत जाते, इधर।
हमारे।